हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading. Aries, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है हर्मिट रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर September स्टार्टिंग में एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए इस मिसिंग एक्साइटमेंट और एंथुजियाज्म के लिए सब Aries के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कहीं आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट लेना चाह रहे हैं, थोड़ा सा एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना चाह रहे हैं, रह रहे हैं इस Relationship को लेकर एक मिसिंग फीलिंग रह सकती है और किसी चीज़ को ढूंढते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये भी सब Aries के लिए डिफर करेगा। कुछ सवाल हो सकता है आपके मन में है, कुछ चीज़ें आपके मन में हैं, उनके जवाब ढूंढ रहे हैं, या कोई भी चीज़ रह सकती है। क्योंकि डीपर लेवल के लिए फैमिली का कार्ड है, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, फैमिली की इंटरफेरेंस है। कुछ Aries के लिए आपकी फैमिली हो सकती है, कुछ के लिए आपके Partner की फैमिली हो सकती है, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, यानी कि फैमिली किसी भी लेवल पे एक रीज़न रह रहा है। और देखिए फैमिली के साथ कहीं सोसाइटी, रिलीजन, कल्चर आ जाता है तो कुछ के लिए ये भी एक रीज़न हो सकता है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी कहीं मिड September के लिए knight of swords reverse and should I stay के कार्ड्स कहते हैं। मन ही मन या फिर सरफेस लेवल के लिए भी मैं कहूँगी आपको ऐसे लग रहा है पता नहीं आपको इस Relationship में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, आपको मूव ऑन कर जाना चाहिए इस Relationship से, या फिर से मैं कहूँगी आपको इस Relationship में रहना चाहिए। और इसी से ही रिलेटेड थोड़ी सी कन्फ्यूजन है, थोड़ी सी चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं जिनको आप क्लियर तो करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए three of pentacles and growth के कार्ड्स एक दो चीज़ें कहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई अपने प्रोफेशनल फ्रंट करियर पे फोकस करें, Relationship पे ना इतनी अटेंशन दें, या फिर आपके मन में आ रहा है कि भाई क्या करें अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, Relationship को आगे परस्यू करें या फिर Relationship की वजह से कहीं प्रोफेशनल फ्रंट अफेक्ट हो रहा है और हम फिर से मैं कहूँगी Relationship को छोड़ के प्रोफेशनल फ्रंट पे फोकस करें। और कुछ Aries के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इस Relationship में बहुत पोटेंशियल है, आपने थोड़ा सा भी नर्चर किया, आपने थोड़ा सा भी अटेंशन दी तो ये Relationship बहुत एक लविंग केयरिंग, ये Partner बहुत एक लविंग केयरिंग Relationship में कन्वर्ट हो सकते हैं या इनके साथ आपका बहुत एक लविंग केयरिंग Relationship रह सकता है। और इसी वजह से आप किसी से एडवाइस ले रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि आप इस असमंजस में हैं कि भाई आप इस Relationship में रुकें या फिर इसमें से मूव ऑन कर जाएं, आगे बढ़ें। और इसी चीज़ को आप किसी अपने लव्ड वन या फिर कुछ के लिए हो सकता है प्रोफेशनली किसी इंसान से पूछना चाह रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, कहीं you know इसी से ही रिलेटेड सलाह मशवरा आप किसी से भी लेते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए सबसे पहला कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कुछ टाइम से वो काफ़ी स्टक महसूस कर रहे थे और बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे थे, डिसाइड नहीं कर पा रहे थे, एक इनडिसाइसिव सी एनर्जीज थी, एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे थे। और कहीं देखिए यहाँ पे वेदर द स्टॉर्म का कार्ड कहता है कि काफ़ी एक चैलेंजेस पीछे वो महसूस कर रहे थे, मुश्किलें या प्रॉब्लम्स। कभी-कभी क्या होता है कि एक्सटर्नल फ्रंट पे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होती है, हमारे मन में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं और कभी-कभी एक्सटर्नल फ्रंट में प्रॉब्लम होती है। तो किसी भी लेवल पे प्रॉब्लम थी, कहीं उसको नहीं झेल पा रहे थे, उनको अवॉइड कर रहे थे, उनके अंदर इतना करेज नहीं था, उनके अंदर इतना एक you know strength और स्टैमिना नहीं था। लेकिन कहीं स्टार्टिंग September में उनको ऐसे लग रहा है कि भाई वो इस इन चैलेंजेस को फेस करने के लिए रेडी हैं। और कहीं जो एक उनकी लिम्बो मैं कह सकती हूँ, एक इनडिसाइसिव और इन एक्शन वाली एनर्जीज थी, उसमें से खुद को बाहर निकालना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए मिड September के लिए trust issues and nine of swords के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं वो उतना ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर देखिए ज़रूरी नहीं है Aries कि आपके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, कभी-कभी अपने ऊपर ही नहीं इतना विश्वास होता कि हम, अ, you know इस चीज़ को निभा लेंगे, हम इस चीज़ को डील कर लेंगे। कभी-कभी ये भी होता है कि हमें Partner पे विश्वास नहीं होता, कभी-कभी सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस ऐसे होते हैं। तो देखिए यहाँ पे ट्रस्ट इश्यूज किसी भी चीज़ को लेकर हो सकते हैं। कभी-कभी चाइल्डहुड इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से लोग अपने Partner पे ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं। Partner में कोई प्रॉब्लम या कोई भी इशू नहीं होता, लेकिन उनके बचपन में पेरेंट्स का ऐसा Relationship होता है कि फिर वो अगेन मैं कहूँगी किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं। तो किसी भी रीज़न की वजह से एक ट्रस्ट इश्यूज रह रहे हैं और वो बहुत परेशान हो रहे हैं Aries, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, स्ट्रेस है, टेंशन है, उनको रात को अच्छे से नींद नहीं आ रही है, सोचते ही जा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है लिटरली आपके Partner थोड़ा सा डिप्रेसिव एनर्जीज में भी जा रहे हैं। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि उनको डिप्रेशन हो गया है, मतलब इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं।
एंड कहीं एंड September के लिए ड्रीमिंग एंड हाई प्रीस्टेस के कार्ड्स कहते हैं मन ही मन आपके बारे में सोच रहे हैं और कहीं बहुत एक हाई होप्स रख रहे हैं कि भाई इस Relationship को आगे बढ़ाएं, इस Relationship में हमेशा के लिए वो रहेंगे या फिर ये Relationship आगे बढ़ेगा बहुत खूबसूरत तरीके से, एक लॉन्ग टर्म कनेक्शन आपका और उनका बढ़ेगा। तो इन सब चीज़ों के बारे में मन ही मन सोच रहे हैं, उम्मीदें कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है कि उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, उस तरीके से आगे बढ़कर हो सकता है आपको एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, कहीं उनकी फीलिंग्स और इमोशंस को लेकर उनकी तरफ से एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती हुई दिख रही है। और भी कोई चीज़ हो सकती है जिसको आपको नहीं शेयर कर रहे हैं, आपको नहीं बता रहे हैं, कहीं एक बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, ये तो जाहिर है ही है, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें आपके साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। फिर से कहूँगी ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं और हो सकता है उनको ये भी लग रहा हो कि भाई इस Relationship में आएंगे, चीज़ें फिर से नहीं ठीक रहीं तो फिर वो बहुत हर्ट होंगे और बहुत विजडम, बहुत समझदारी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ten of wands reverse and lessons learn के कार्ड्स कहते हैं पीछे अगर आप दोनों के बीच में कोई भी मसला चल रहा था, इशू चल रहा था, प्रॉब्लम चल रही थी, तो जिसकी भी गलती थी वो अपनी गलती को रियलाइज़ करते हुए दिख रहे हैं। और अगर आप दोनों की ही गलती थी तो आप दोनों को ही अपने अपने लेवल पे अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है। और जैसे बोलते हैं ना लेसन लर्न, अब मुझे समझ में आ गई, मुझे अपना लेसन मिल गया, मुझे अपना सबक मिल गया, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था, मुझे ऐसे नहीं कहना चाहिए था। तो इस तरीके की एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह रही हैं। और कभी-कभी लेसन लर्न नेगेटिव सेंस में भी होता है, जब हम बहुत ज़्यादा सामने वाले के लिए करते हैं और हमें सामने वाले से वो एक अटेंशन नहीं मिलती है, हम बड़े मायूस होते हैं, हर्ट होते हैं, फिर हमें लगता है कि हमें सबक मिल गया कि भाई हमने इतना भी सामने वाले को नहीं देना है कि वो हमें फॉर ग्रांटेड लें। तो इक्का दुक्का या कुछ Aries और उनके Partner के लिए इस तरीके का भी लेसन लर्न वाली एनर्जीज हो सकती हैं। जो भी हो, यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। यहाँ तो पीछे बहुत एक प्रेशर था, बहुत एक बर्डन था, उसको ऑफलोड कर रहे हैं, कहीं थोड़ा सा you know कैसे खुद को लाइट करें इस पे फोकस कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही डीप एक प्रेशर बर्डन वाली एनर्जीज में जा रहे हैं। अब स्टार्टिंग September आप लोगों के लिए देखें तो बहुत ग्रेट नहीं है, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा एक प्रेशर बर्डन इस Relationship में महसूस कर रहे हैं। अब रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा और बहुत सारे रीज़न्स मैंने आपको बताए भी हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी knight of pentacles reverse and denial के कार्ड्स कहते हैं कि सबसे पहली चीज़ एक्सेप्टेंस नहीं है। जैसे मैंने देखा कि शायद एंड September के लिए you know आप दोनों में से कोई एक कुछ चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन मिड September तक या ओवरऑल के लिए मुझे नहीं दिखता कि वो एक नहीं, हमने सॉरी हमने यहाँ देखा लेसन्स लर्न में कि लेसन लर्नड मतलब मैंने अपना सबक सीख लिया, मैंने अपनी गलती मान ली, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे डिनाइल का कार्ड कहता है कि शायद नेगेटिव तरीके से गलती मानी, जो मैंने एक सेकंड वाला ऑप्शन दिया था ना, वो ज़्यादा एक गलती मानते हुए दिख रहा है, क्योंकि आप लोग अभी भी कुछ चीज़ों को नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अभी भी चीज़ों को एज it is नहीं देख पा रहे हैं। डिनायल मतलब एडमिट ही नहीं कर रहे हैं कि भाई किस चीज़ की वजह से इश्यूज हो रहे हैं, कैसे उसको ठीक करना है। और कहीं बहुत एक स्टबन ज़िद वाली एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पर अड़ गए हैं किसी चीज़ को लेकर और आगे भी नहीं बढ़ रहे हैं। शायद आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की ये एनर्जीज रह सकती है कि जब तक जो मैं चाहती हूँ, जो मैं चाहता हूँ वो नहीं इस Relationship में होगा तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। जब तक वो एक सेफ्टी सिक्योरिटी नहीं महसूस करेंगे तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। अब ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे ट्रस्ट इश्यूज़ का कार्ड है। जाहिर है ना, जो इंसान ट्रस्ट नहीं कर पा रहा उसी को ही लगेगा कि भाई जब तक मैं पूरी तरीके से ट्रस्ट नहीं कर सकता या कर पा रहा हूँ तब तक आगे नहीं बढ़ूंगा। तो इस तरीके की एनर्जीज हैं और शायद इसीलिए देखिए फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है बहुत कुछ इस Relationship में नहीं हो रहा है। व्हेन आई से बहुत कुछ नहीं हो रहा है तो जिस भी लेवल पे आपका Relationship है हम उसी लेवल से देख रहे हैं। अगर आपकी रोज़ बात होती थी तो कहीं you know चार पाँच दिन में एक बारी बात हो रही है या हफ्ते में एक बारी बात हो रही है, तो इंटेंसिटी कम होती हुई दिख रही है। जितना नॉर्मली आप लोग बात करते थे उससे काफ़ी कम चीज़ें जाती हुई दिख रही हैं। अगर वैसे ही बहुत कम बात होती थी तो हो सकता है बिल्कुल भी बात ना हो। तो कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहीं एक विड्रॉयल की बात करता है, कहीं उस तरीके से एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट नहीं रहने की बात करता है। और कहीं देखिए डीपर लेवल के लिए इररिकंसिलेबल का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि भाई चीज़ें ना अब ठीक नहीं हो सकती हैं, तो खाम खा इन पे एफर्ट करके उनको ठीक ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जितना ठीक करने की कोशिश करेंगे परेशान होंगे। अब ना कुछ इस Relationship में हो नहीं सकता। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपका Relationship हमेशा के लिए एंड हो गया, ब्रेकअप हो गया। देखिए ये मंथली रीडिंग है और यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ September मंथ के लिए देख रहे हैं और ख़ासकर ये कार्ड एंड September के बारे में बता रहा है। तो कुछ के लिए September मंथ हो सकता है, कुछ के लिए एंड September में बहुत ज़्यादा ऐसी एक फीलिंग हो सकती है कि भाई आगे ना कोई फ्यूचर नहीं है इस Relationship का। ये मैं फिर से बोल रही हूँ कि आप लोगों को फीलिंग हो सकती है, मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा है कि भाई आप दोनों का कोई फ्यूचर नहीं है, मैं नहीं कह रही हूँ ऐसा, क्योंकि ये डीपर लेवल के लिए कार्ड है और ये कार्ड बोलता है कि ऐसा आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। हो सकता है जेन्युइन रीजंस हैं और वाकई में ऐसा है, और कुछ के लिए हो सकता है बेस्ड ऑन जो भी आप दोनों के बीच में चल रहा है आपको ऐसी एक अगेन फीलिंग हो रही है।
और इसीलिए बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। कहीं एक you know मैं कहूँगी boredom is not the right word, but yes you know एक एक्साइटमेंट एंथुजियाज्म नहीं है या कुछ आप दोनों में से कोई एक Relationship को आगे बढ़ाने के लिए नहीं करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।